हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा youtube channel Subah study पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सवाल। आज हम लोग पढ़ेंगे एडुटेरिया का जो प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं उसका अगला पार्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हो जाएगा, प्रकाश संश्लेषण होता है। प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है? पादप के हरे भाग में। और जो पेड़ पौधे के पत्ते जो हरा होते हैं इसका कारण हो जाएगा पत्ते में उपस्थित क्लोरोफिल। और क्लोरोफिल में कहेगा कि कौन सी धातु पाई जाती है तो इसमें हो जाएगा मैग्नीशियम। आगे देखेंगे, और प्रकाश जो पौधे हैं सांस कैसे लेते हैं तो पौधे सांस लेते हैं पत्ती के द्वारा। दो नंबर हो जाएगा, बीज किसके बिना अंकुरित हो सकता है? आपको बताना है कि जो बीज है किसके बिना अंकुरित हो सकता है, तो पर्याप्त प्रकाश के बिना जो बीज है अंकुरित हो सकता है। उपयुक्त क्या क्या चाहिए? तो उपयुक्त आर्द्रता, उपयुक्त तापमान और ऑक्सीजन की उपलब्धता चाहिए। जो कहे कपास किससे प्राप्त होता है, क्वेश्चन आता है कि जो कपास है ये किससे प्राप्त होता है, तो ये प्राप्त होता है बीज से। और कपास के उगाने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कहेगा तो रेगुर, जिसे काली मिट्टी कहते हैं। और काली मिट्टी के निर्माण हुआ है बेसाल्ट चट्टान से। आगे देखेंगे तीन नंबर हो जाएगा, एबोनाइट के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एबोनाइट के बारे में आपको बताना है कि कौन सा कथन है जो कि सही है, तो इसमें बी हो जाएगा। यह एक यौगिक है जिसमें एक तिहाई सल्फर और एक तिहाई रबर का मिश्रण होता है। यह एक यौगिक है जिसमें एक तिहाई सल्फर और एक तिहाई रबर का मिश्रण होता है। एबोनाइट क्या है? तो प्राकृतिक रबर के बलनीकरण द्वारा एबोनाइट बनाया जाता है और इसे कठोर रबर भी कहते हैं। आगे देखेंगे चार नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, A T C H hormone स्रावित होता है किसके द्वारा बताना है? A T C H hormone जो स्रावित होता है पीयूष ग्रंथि द्वारा होता है। पीयूष ग्रंथि मानव शरीर के मस्तिष्क में पाया जाता है और ये सबसे छोटा ग्रंथि है जिसका भार होता है जीरो पॉइंट छः ग्राम। अधिवृक्क ग्रंथि का अन्य नाम कहेगा तो एड्रिनल ग्रंथि हो जाएगा। थायरॉक्सिन जो हार्मोन है यह स्रावित होता है थायराइड ग्रंथि से। पाँच नंबर हो जाएगा, मनुष्य का मस्तिष्क कितने भागों में विभाजित है? तो जो मनुष्य का मस्तिष्क है ये तीन भाग में विभाजित है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। मछलियों में कहेगा मछलियों के हृदय में कितनी प्रकोष्ठ पाया जाता है? तो दो। और मानव के हृदय में प्रकोष्ठ की संख्या चार होता है। आगे देखेंगे छः नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया कह रहा है कि क्या कहलाती है? तो ब्रेलिंग कहलाता है। और पक्षी का अध्ययन किसमें किया जाता है? पक्षी का अध्ययन किया जाता है ऑर्निथोलॉजी में। सात नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, टैक्सिकोलॉजी का संबंध किसके अध्ययन से है? टैक्सिकोलॉजी का, टैक्सिकोलॉजी में विषयों का अध्ययन किया जाता है।
बैक्टीरिया क्या है? तो ये कोशिकी बैक्टीरिया को जीवाणु कहते हैं हिंदी में, और जीवाणु क्या है? तो कोशिकीय संरचना में ये सबसे छोटा जीव है। बैक्टीरिया कोशिकीय संरचना में सबसे छोटा जीव है और विश्व में सबसे सूक्ष्मतम जीव कहेगा तो वायरस हो जाएगा। वायरस के खोज किए थे यानी कि विषाणु के, विषाणु के खोज किए थे यूनास्की अठारह सौ बानवे में, और वायरस के अध्ययन को कहते हैं वायरोलॉजी। आगे देखेंगे आठ नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, टरबाइन एवं डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है? तो इसमें मैकेनिकल ऊर्जा यानी कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है। और सौर ऊर्जा को कहेगा कि सौर ऊर्जा क्या करता है? तो ये प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। बैटरी रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। आगे देख लेंगे नौ नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकते हैं क्योंकि उसमें निम्न में से किसकी मात्रा अधिक होती है? तो चॉकलेट में सर्वाधिक मात्रा होता है निकेल का। कोबाल्ट, कोबाल्ट पाया जाता है विटामिन बी बारह में, कोबाल्ट विटामिन बी बारह में पाया जाता है। और को, कोबाल्ट कौन, कौन सा किरण नियासित करता है? तो कोबाल्ट, कोबाल्ट नियासित करता है बीटा किरण। सुक्रोज को क्या कहते हैं? तो इसे टेबल शुगर कहते हैं, सुक्रोज को टेबल शुगर कहते हैं। और सर्वाधिक कहेगा मीठा इसमें कौन सा है? तो फ्रक्टोज सर्वाधिक मीठा होता है। आगे देख लेंगे दस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, तारों के विभिन्न समूहों के द्वारा बनाई गई विभिन्न आकृतियों क्या कहलाती है? तारों के विभिन्न समूहों के द्वारा बनाई गई विभिन्न आकृतियों को हम लोग कहते हैं नक्षत्र मंडल। सौर मंडल के खोज कोपरनिकस किए थे 1540 में और ये पोलैंड के वैज्ञानिक थे। हमारी आकाशगंगा कहेगा आकृति कैसा है? तो हमारी आकाशगंगा के जो आकार है सर्पिलाकार है। आगे देख लेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा ग्यारह नंबर, आदर्श वोल्ट मीटर की प्रतिरोधकता क्या होती है? आदर्श वोल्ट मीटर की प्रतिरोधकता कहेगा तो अनंत होता है। वही आदर्श आमीटर की प्रतिरोधकता क्या होता है? तो शून्य होता है। आगे देखेंगे बारह नंबर हो जाएगा, निम्नांकित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो रेयन है ये सही सुमेलित नहीं है। रेयन क्या है? तो सिंथेटिक रबर है, रेयन सिंथेटिक रबर या सिंथेटिक फाइबर है। बाकी जो है ये सुमेलित है। ऑक्सीटोसिन क्या है? तो संश्लेषित मधुरक है। और एस्पार्टेम क्या है? तो संश्लेषित रबड़ है। और नियोप्रीन क्या है? तो विशिष्ट रबड़ है। अब से देखते हैं ऑक्सीटोसिन क्या है? तो संश्लेषित मधुरक है। और एस्पार्टेम क्या है? तो संश्लेषित रबड़ है। नियोप्रीन क्या है? तो विशिष्ट रबड़ है। और रेयन क्या है? तो सिंथेटिक रबड़ या फाइबर है। आगे देखेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, पत्थर को ठोकर मारने से व्यक्ति को चोट लगने का कारण क्या है? तो ये हो जाएगा प्रतिक्रिया। जड़त्व का माप क्या होता है? तो जड़त्व का जो माप होता है वो होता है द्रव्यमान। संवेग बराबर होता है, संवेग बराबर होता है वेग गुणे द्रव्यमान। चौदह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कोशिका के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? इसमें बताना है कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो इसमें बी जो है सही नहीं है। सर्वप्रथम कोशिका की खोज रॉबर्ट कोच द्वारा की गई थी, ये गलत है, जो कि सर्वप्रथम कोशिका की खोज किए थे रॉबर्ट हुक, कब? तो सोलह सौ पैंसठ में, और इन्होंने मृत कोशिका की खोज किए थे। रॉबर्ट कोच कहेगा तो ये टीबी का टीके का खोज किए थे, और जीवित कोशिका की खोज कहेगा तो लीमन हॉक किए थे। बाकी देखते हैं कोशिका के बारे में, यह किसी जीव की सूक्ष्मतम जीवित रचना है, ये सही है। सबसे छोटी कोशिका जीवाणु कोशिका तथा सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा का होता है। बाकी ऑप्शन सही था, बी छोड़ाकर उसे भी सही कर दिया गया है। जीवित कहेगा, जीवित कोशिका की खोज किसने किया था? तो लीमन हॉक किए थे। आगे देखेंगे पंद्रह नंबर हो जाएगा, सेफ्टी माचिसों के शीर्ष में होता है। सेफ्टी जो माचिस होता है उसके शीर्ष पर कौन सा होता है? तो लाल फास्फोरस होता है। सफ़ेद फास्फोरस और पीला फास्फोरस को जल में रखा जाता है क्योंकि ये वायु के साथ अभिक्रिया कर लेता है। सोलह नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन सा तत्व उत्कृष्ट गैस का उदाहरण है? तो इसमें हो जाएगा उत्कृष्ट गैस का उदाहरण हो जाएगा हीलियम, और हीलियम की खोज किए थे लोकेयर। नाइट्रोजन तत्व जो है ये वायुमंडल में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व है जो कि अठहत्तर प्रतिशत पाया जाता है। हाइड्रोजन की खोज किए थे सत्रह सौ छाछठ में हेनरी कैवेंडिश, और हाइड्रोजन को आवारा तत्व की संज्ञा दी गई है। क्लोरीन क्या है? तो क्लोरीन सर्वाधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व हो जाएगा क्लोरीन, और सर्वाधिक विद्युत का ऋणात्मक कहेगा तो फ्लोरीन तत्व हो जाएगा। सर्वाधिक इलेक्ट्रॉन बंधुत्व वाला तत्व कहेगा तो क्लोरीन हो जाएगा, और सर्वाधिक विद्युत का ऋणात्मक तत्व कहेगा तो फ्लोरीन होता है। आगे देखेंगे सत्रह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, कागज बनाया जाता है तो कागज बनाया जाता है पौधे के सेलुलोज से, और भारत में पहला कागज का कारखाना अठारह सौ उनासी में लखनऊ उत्तर प्रदेश में खोला गया था। और भारत में कागजी मुद्रा की शुरुआत करेगा तो अठारह सौ बासठ में हुआ था, और पत्र मुद्रा की शुरुआत करेगा तो अठारह सौ छः में हुआ था। अठारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, अठारह नंबर में है निम्नलिखित मिश्र धातु तथा उसके संगठन का सही मेल बताइए। तो इसमें सही मेल केवल बी का है। डच मेटल कहेगा किसका मिश्रण है? तो तांबा और जस्ता का। डच मेटल तांबा और जस्ता का मिश्रण है। बाकी देखते हैं पीतल का किसका मिश्रण है? तो तांबा और जस्ता का। पीतल तांबा और जस्ता का मिश्रण है।
कांसा हो जाएगा, कांसा होता है टीन और तांबा का मिश्रण। कांसा टीन और तांबा का मिश्रण होता है। सोल्डर कहेगा तो सोल्डर, सोल्डर हो जाएगा सीसा और टीन का मिश्रण। सोल्डर सीसा और टीन का मिश्रण हो जाएगा। आगे देखेंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, विश्वव्यापी महान आर्थिक मंदी किस वर्ष आई थी? विश्वव्यापी महान आर्थिक मंदी आई थी उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। और प्रथम औद्योगिक नीति घोष और प्रथम औद्योगिक नीति घोषणा की गई थी 1948 में। ऑल इंडिया रेडियो की शुरुआत हुआ था 1936 में। और राजीव गांधी की हत्या कब की गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में। बीस नंबर हो जाएगा, किसी व्यक्ति के वास्तविक जीवन स्तर का आंकलन किया जा सकता है तो प्रति व्यक्ति आय द्वारा। पहली राष्ट्रीय आय की गणना किसने किया था? तो दादा भाई नौरोजी किए थे अठारह सौ सड़सठ अड़सठ में, और उन्होंने उस समय प्रति व्यक्ति आय बीस रुपये बताए थे। आगे देखेंगे इक्कीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, आय तथा उपभोग में किस प्रकार का संबंध है? आय तथा उपभोग में कहेगा तो प्रत्यक्ष संबंध है। राष्ट्रीय आय समिति गठन उन्नीस सौ उनचास में हुआ था पीसी महालनोबिस के अध्यक्षता में। और राष्ट्रीय योजना समिति के गठन हुआ था उन्नीस सौ अड़तीस में जवाहरलाल नेहरू के अध्यक्षता में। आगे देखेंगे बाईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, पृथ्वी के विभिन्न स्थल रूपों जैसे पर्वत, घाटी, पठार और मैदानों का निर्माण किन प्रक्रियाओं के परिणाम स्वरूप हुआ है? तो ये हुआ है आंतरिक और बाह्य प्रक्रिया के कारण। सबसे बड़ा कहेगा विश्व के सबसे बड़ा पठार कौन सा है? तो ये हो जाएगा तिब्बत के पठार। और भारत में स्थित सबसे बड़ा पठार हो जाएगा लद्दाख का पठार। आगे देख लेंगे तेईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, देश में किन तीन वर्षों की अवधि को योजना अवकाश के रूप में मनाया गया था? तो ये अवधि था उन्नीस सौ छाछठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक। और इसका कारण आपसे पूछेगा तो भारत और पाक का युद्ध तथा सूखा पड़ना। चौबीस नंबर हो जाएगा, जैव उर्वरक कौन सा है? तो इसमें जैव उर्वरक हो जाएगा एजो एस्पिरिलम। इसमें जय जैव उर्वरक कहेगा कौन सा है? तो एजो एस्पिरिलम हो जाएगा। यूरिया का सूत्र क्या होता है? तो N H two C O N H two urea का सूत्र है। कंपोस्ट क्या है? तो जैविक खाद है। कंपोस्ट जैविक खाद्य है। आगे देखेंगे पच्चीस नंबर हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि उत्तरी पूर्वी मानसून से किस प्रदेश में वर्षा होती है? तो सर्वाधिक उत्तरी पूर्वी मानसून से सर्वाधिक वर्षा तमिलनाडु में होती है। और भारत में सर्वाधिक वर्षा कहेगा तो दक्षिण पूर्व मानसून से होता है। अपना इंटरनेट चालू करने वाला पहला राज्य कहेगा तो केरल हो जाएगा। और मैंग्रोव वन भारत में किस राज्य में पाया जाता है? पश्चिम बंगाल में।
छब्बीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है? तो इसमें जो डी है ये गलत है। पेरियार अभयारण्य आंध्र प्रदेश में नहीं, पेरियार जो अभयारण्य है ये केरल में है। और आंध्र प्रदेश में स्थित अभयारण्य का नाम है कैंडिनीय वन जीव अभयारण्य। कैंडिनीय वन जीव अभयारण्य कहाँ है? तो आंध्र प्रदेश में है। बाकी देखते हैं, बंदीपुर अभयारण्य कर्नाटक में स्थित है, सरिस्का अभयारण्य राजस्थान में स्थित है और अन्नामलाई अभयारण्य कहेगा तो तमिलनाडु में स्थित है। आगे देख लेंगे, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी न, कौन सी है? सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कहेगा तो गोविंद सागर हो जाएगा और ये हिमाचल प्रदेश में है। राणा प्रताप सागर झील कहेगा चंबल नदी पर बना है ये और ये राजस्थान में स्थित है। बुल्लर झील कहेगा तो जम्मू कश्मीर में है। और चिल्का झील स्थित है उड़ीसा में और ये भारत के सबसे बड़ा तटीय झील है। भारत के सबसे बड़ा तटीय झील कहेगा तो चिल्का झील है जो कि उड़ीसा में स्थित है। अट्ठाईस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से भारत के किस शहर को शून्य मील केंद्र के नाम से जाना जाता है? तो ये शहर हो जाएगा नागपुर, जिसे संतरा नगरी के नाम से भी जानते हैं। चेन्नई का, चेन्नई कह रहा है कि मद्रास से नाम बदलकर चेन्नई कब कर दिया गया था? तो उन्नीस सौ छियानवे में। और चमड़ा अनुसंधान केंद्र कहेगा तो चेन्नई में स्थित है। भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली बनाया गया था उन्नीस सौ बारह में। आगे देख लेंगे, उनतीस नंबर हो जाएगा, झूम कृषि किससे संबंधित है? झूम कृषि कहेगा तो स्थानांतरण कृषि से संबंधित है और ये पूर्वी क्षेत्र में सर्वाधिक होता है। तीस नंबर हो जाएगा, बालतोरो हिमनद स्थित है। बालतोरो जो हिमनद है ये काराकोरी, काराकोरम जो पर्वतमाला है उसमें स्थित है। बालतोरो हिमनद काराकोरम पर्वतमाला में स्थित है। काराकोरम जो पर्वत है ये भारत, चीन और पाक के सीमा पर, भारत, चीन और पाक के सीमा तक फैला हुआ है। शिवालिक क्या है? तो यह हिमालय का सबसे नया भाग है और इसे हिमालय का पाद प्रदेश भी कहते हैं। आगे देखेंगे, इकतीस नंबर हो जाएगा, अकाल तख्त का निर्माण किसने किया था? अकाल तख्त का निर्माण किए थे गुरु हरगोबिंद, जो कि सिखों के छठे गुरु थे। और कहेगा कि अकबर किस, किस सिख गुरु को जमीन दान में दी थी? तो ये गुरु थे गुरु रामदास और ये सिखों के चौथे गुरु थे। और किस सिख गुरु के औरंगजेब ने हत्या करवाया था? तो गुरु तेग बहादुर की, और ये क्रम से नौवा थे। और प्रथम गुरु कहेगा यानी कि सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? तो गुरु नानक, और इनका जन्म हुआ था चौदह सौ उनहत्तर में, कहाँ पे? तो तलवंडी पाकिस्तान में। गुरु कहे सिखों के कितने गुरु थे? तो दस गुरु थे। कौन कौन तो देख लेते हैं। प्रथम गुरु थे गुरु नानक, दूसरा हो जाएंगे गुरु अंगद, तीसरा हो जाएंगे गुरु अमर, तीसरा हो जाएंगे गुरु रामदास, सॉरी चौथा हो जाएंगे गुरु रामदास, पांचवा हो जाएंगे गुरु अर्जुन देव, छठा हो जाएंगे गुरु हरगोबिंद, सातवां हो जाएंगे गुरु हरराय, आठवां हो जाएंगे गुरु हरकिशन, नौवां हो जाएंगे गुरु तेग बहादुर और दसवां थे गुरु गोविंद सिंह। आगे देखेंगे बत्तीस नंबर हो जाएगा, महरौली में जंग रहित लौह स्तंभ किस वंश के समय स्थापित किया गया था? तो यह स्थापित किया गया था गुप्त वंश के समय। और कहेगा किसने स्थापित किया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय। गुप्त वंश का संबंध हो जाएगा वायु पुराण से और मौर्य वंश का संबंध है विष्णु पुराण से। सीसा का सिक्का पहली बार किसने चलाया था? तो सातवाहन वंश ने। वास्तुकला का सर्वाधिक विकास हुआ था कुषाण काल में या कुषाण वंश में। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा तैंतीस नंबर क्वेश्चन है। तैंतीस नंबर देखेंगे, कर्म का सिद्धांत किस दर्शन से संबंधित है? कर्म का सिद्धांत कह रहा है किस दर्शन से संबंधित है? तो मीमांसा से। न्याय दर्शन के कहेगा प्रवर्तक कौन थे? तो गौतमी थे। और सांख्य दर्शन के परिवर्तक हो जाएंगे कपिल। और सबसे पुराना दर्शन कहेगा तो सांख्य दर्शन है। वेदांत दर्शन जो है ये तीन भाग में विभक्त था, अद्वैत दर्शन, विशिष्ट दर्शन और द्वैत दर्शन। अद्वैतवाद के कहेगा प्रवर्तक कौन थे? तो अद्वैतवाद के प्रवर्तक थे शंकराचार्य। और विशिष्टवाद के प्रवर्तक कहेगा तो रामानुजाचार्य थे। और द्वैतवाद के प्रवर्तक कहेगा तो माधवाचार्य थे। और वेदांत दर्शन जो है ये तीनों भाग में विभक्त था। आगे देखेंगे चौंतीस नंबर हो जाएगा, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका लेख मिलता है? तो ये मिलता है जहांगीर का। और समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख की रचना किसने की थी? तो ये किए थे उनका कवि थे हरिसेन। शाहजहां का बचपन का नाम कहेगा तो खुर्रम हो जाएगा। औरंगजेब का कहेगा अन्य नाम क्या था? तो जिंदा पीर। न्याय का जंजीर किसने स्थापित किया था? तो जहांगीर किए थे। और अनुवाद विभाग की स्थापना किसने किया था? तो अकबर किए थे। आगे देखेंगे पैंतीस नंबर हो जाएगा, वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था? तो वह सुल्तान हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने ही बाजार नियंत्रण की शुरुआत की थी। तुगलक तुगलक जो वंश था इसका संस्थापक कहेगा तो गयासुद्दीन तुगलक हो जाएगा। गयासुद्दीन खिलजी नहीं है, तुगलक वंश के संस्थापक थे गयासुद्दीन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक ने पहली बार सांकेतिक मुद्रा की शुरुआत की थी और और इसको पागल बादशाह की संज्ञा भी दी जाती है। आगे देखेंगे छत्तीस नंबर हो जाएगा, अलवार संतों का अविर्भाव निम्नलिखित में से किस आधुनिक राज्य से हुआ? तो यह हुआ था तमिलनाडु से। अलवार संत किसके उपासक थे? तो ये उपासक थे विष्णु के, और इनकी संख्या कहेगा तो बारह हो जाएगा। और नयनार जो संत थे ये किसके उपासक थे? तो ये शिव के उपासक थे और इनकी संख्या थी तिरसठ।
आगे देखेंगे सैंतीस नंबर हो जाएगा, रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित गान जनगण मन सर्वप्रथम जनवरी 1912 में किस नाम से प्रकाशित हुआ? तो ये हुआ था भारत भाग्य विधाता से। और जनगण जो मन है ये पहली बार कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में 1911 में गाया गया था। और उस समय कांग्रेस के कहेगा अध्यक्ष कौन थे? तो बिरसा नारायण धर थे। तत्वबोधिनी सभा की स्थापना देवेंद्र नाथ टैगोर किए थे अठारह सौ उनचालीस में। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा अड़तीस नंबर, 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कहाँ जातीय सरकार गठन किया गया था? तो ये किया गया था तामलुक में। और 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कहेगा सर्वाधिक प्रसिद्ध कौन सा कौन प्रभावित हुआ था? तो यह बलिया। यहाँ के लोग अंग्रेज के सर्वाधिक खुलकर विरोध किए थे। तलचर किस लिए प्रसिद्ध है? तो तलचर प्रसिद्ध है भारी जल संयंत्र के लिए और ये उड़ीसा में स्थित है। आगे देखेंगे उनचालीस नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन सा लीडर समाचार पत्र के संस्थापक थे? तो ये थे मदन मोहन मालवीय। और नेशनल हेराल्ड पत्रिका के संपादक कहेगा तो जवाहरलाल नेहरू हो जाएंगे। The independent पत्रिका के संपादक कौन थे? तो मोतीलाल नेहरू थे। आगे देखेंगे चालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, यदि किसी अवर न्यायपालिका ने किसी विषय पर अपना निर्णय दे दिया हो तो उच्चतर न्यायपालिका किस रिट को जारी कर निर्णय को रद्द कर सकती है और मामले को अपने पास मांग सकती है? तो ये था उत्प्रेषण। और जो सर्वोच्च न्यायालय पांच प्रकार के रिट जारी करता है इसका उल्लेख किया गया अनुच्छेद बत्तीस में। और उच्च न्यायालय पांच प्रकार के रिट जारी करेगा, ये किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 226 के तहत। परमादेश रिट का अर्थ क्या है? तो हम आदेश देते हैं। और अधिकार परीक्षा रिट का अर्थ है किस अधिकार से। आगे देखेंगे इकतालीस नंबर हो जाएगा, लोकसभा के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये डी सही नहीं है। लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 555 नहीं, लोकसभा के अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन हो सकती है। बाकी देखते हैं, सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने की शक्ति केवल लोकसभा के पास है। अनुदान की मांग पर मतदान केवल लोकसभा में होता है। धन विधेयक पहले लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है। धन विधेयक है जो पहले लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। आगे देखेंगे बयालीस नंबर हो जाएगा, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस अनुच्छेद के माध्यम से श्रमिकों की प्रबंधन में भागीदारी सुनिश्चित की गई है? तो ये अनुच्छेद हो जाएगा अनुच्छेद तैंतालीस के एक के तहत। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस अनुच्छेद के माध्यम से श्रमिकों की प्रबंधन में भागीदारी सुनिश्चित की गई है? तो अनुच्छेद हो जाएगा तैंतालीस के ए। और अनुच्छेद उनचालीस के ए में क्या है? तो समान न्याय एवं निःशुल्क कानून सहायता। बयालीसवां जो संविधान संशोधन था ये हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में। आगे देखेंगे तैंतालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, संविधान और विधि के परीक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण का शपथ ग्रहण करते हैं तो ये करते हैं राष्ट्रपति। राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश की शपथ दिलाते हैं। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति का उल्लेख किसमें किया गया है? तो 148 अनुच्छेद में, और ये करते हैं राष्ट्रपति। प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं अनुच्छेद 75 के तहत। और जो मंत्रिपरिषद है ये लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होंगे, इसका भी उल्लेख किया गया है 75 में। आगे देखेंगे 44 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, संविधान की प्रामाणिकता संसद से ज़्यादा है क्योंकि जो संविधान है इसकी प्रामाणिकता जो संसद से ज़्यादा है क्योंकि संविधान यह बताता है कि संसद कैसे बनाई जाए और उसे कौन सी शक्तियाँ प्राप्त होगी ये बताता है, इसलिए संविधान की प्रामाणिकता जो है संसद से ज़्यादा है। संसद के तीन अंग हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, और सदन कहेगा तो दो है, निम्न सदन, उच्च सदन। निम्न सदन कहते हैं लोकसभा को और उच्च सदन कहते हैं राज्यसभा को। आगे देखेंगे 45 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया था? तो ये किया गया था 22 जनवरी 1947 को। जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के संविधान सभा में उद्देशिका प्रस्ताव कब पेश किए थे? तो पेश किए थे 13 दिसंबर 1946 को, जिसे संविधान सभा अपनाया था 22 जनवरी 1947 को। जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देशिका प्रस्ताव पेश किए 13 दिसंबर 1946 को और संविधान सभा उसे अपनाया था 22 जनवरी 1947 को, और उसी दिन भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया। और भारत की आज़ादी कहेगा कब मिला था? तो 15 अगस्त 1947 को। आगे देखेंगे 46 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, अकबर की गुजरात विजय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर कौन सा असत्य है? तो इसमें डी असत्य है। बाकी जो सत्य है देखते हैं, अकबर ने पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में गुजरात पर अधिकार किया था। काम्बे में अकबर ने पहली बार समुद्र को देखा। इस समय पुर्तगालियों ने समुद्र का समुद्र का वर्चस्व स्थापित कर दिया था। अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में कौन सी दरवाज़ा बनाई थी? तो अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में बुलंद दरवाज़ा की स्थापना किए थे। कहाँ पे? तो फतेहपुर सीकरी में। आगे देखेंगे सैंतालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, अशोक मेहता समिति के सिफारिशों में निम्न से कौन सा शामिल नहीं था? तो इसमें शामिल नहीं था, ऑप्शन हो जाएगा सी, किसी स्तर पर कोई आरक्षण का प्रावधान नहीं होना चाहिए। ये अशोक मेहता समिति के सिफारिश में शामिल नहीं था। और क्या क्या शामिल था देखते हैं। पंचायती चुनाव में सभी स्तर पर राजनीतिक पार्टियों की आधिकारिक भागीदारी हो। अपने आर्थिक स्रोतों के लिए पंचायती राज संस्थाओं के पास कराधान की अनिवार्य शक्ति हो। पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता दी जानी चाहिए। ये तीनों क्या था? तो अशोक मेहता समिति के सिफारिश में शामिल था। अशोक मेहता समिति का संबंध पंचायती राज से है, जिसका गठन हुआ था 1977 में। इन्होंने पंचायती राज के द्विस्तरीय की सिफारिश की थी। और बलवंत राय मेहता के समिति का गठन हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में और इन्होंने पंचायती राज के त्रिस्तरीय की सिफारिश की थी। आगे देखेंगे 48 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों में सदस्यों को अनुपूरक प्रश्न पूछने का अधिकार किस अधिनियम के माध्यम से मिला था? तो यह मिला था भारत परिषद अधिनियम 1909 के तहत। और मार्ले मिंटो सुधार पारित किया गया था अधिनियम 1909 के तहत। भारत शासन अधिनियम 1935 किया है तो इसी के तहत केंद्र में द्वैत शासन लागू किया गया था। और 1935 अधिनियम के तहत ही बर्मा भारत से अलग हुआ था 1937 में एक्ट 1935 के तहत। और वर्तमान में इसका नया नाम कहेगा तो म्यांमार है। भारत शासन अधिनियम 1919 के तहत पहली बार यूपीएससी का गठन किया गया था 1926 में। और भारतीय महिलाओं को वोट देने का अधिकार भी भारत शासन अधिनियम 1919 के तहत 1926 में दिया गया था। भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के तहत अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की गई थी। आगे देखेंगे उनचास नंबर हो जाएगा, करगम तथा कबलतम लोक के नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो ये हो जाएगा तमिलनाडु से। और कुम्मी और कावड़ी नृत्य का संबंध तमिलनाडु से ही है। छत्तीसगढ़ का लोक नृत्य हो जाएगा टपाली, पंडवानी और कर्मा, ये छत्तीसगढ़ का लोक नृत्य है। केरल के हो जाएगा कथकली, मोहिनीअट्टम, मोहिनीअट्टम और कथकली केरल का है। मिजोरम के लोक नृत्य हो जाएगा, मिजोरम के हो जाएगा पाखू पीला और चेरो का लोक नृत्य मिजोरम का है। आगे देखेंगे पचास नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, पोचमपाद परियोजना किस नदी पर स्थित है? यह स्थित है गोदावरी नदी पे आंध्र प्रदेश में। और कोयना जो परियोजना है कोयना नदी पे है महाराष्ट्र में। तुंगभद्रा परियोजना तुंगभद्रा नदी पे कर्नाटक में है। और उकाई परियोजना स्थित है ताप्ती नदी पे गुजरात में। कुछ वन लाइनियर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, देखते हैं।
भारत में सर्वप्रथम कागजी मुद्रा की शुरुआत की गई थी अठारह सौ बासठ में और पत्र मुद्रा की शुरुआत 1806 में हुआ था। भारत में दशमलव मुद्रा प्रणाली की शुरुआत 1 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। भारत में मुद्रा का पहली बार अवमूल्यन हुआ था उन्नीस सौ उनचास में और पहली बार राष्ट्रीय आय समिति के गठन भी उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। भारत में मुद्रा का दूसरी बार अवमूल्यन हुआ था उन्नीस सौ छियासठ में और तीसरी बार हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में और उन्नीस सौ इक्यानवे में मुद्रा का मूल्यन दो बार हुआ था। आगे देखेंगे, भारत में नोट निर्गमन की प्रणाली न्यूनतम कोष प्रणाली को अपनाया गया था तो उन्नीस सौ छप्पन में। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई थी 1 अप्रैल 1935 में और इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास में। भारतीय रिजर्व बैंक के मुख्यालय का था मुंबई है। पहले इसका मुख्यालय कोलकाता था और उन्नीस सौ सैंतीस में आरबीआई के मुख्यालय मुंबई बनाया गया। कह रहा है कि विश्व में सर्वप्रथम किस देश में जीएसटी लागू हुआ था तो ये हुआ था फ्रांस में उन्नीस सौ चौवन में। भारत में जीएसटी लागू किया गया था 1 जुलाई 2017 में और पहला राज्य हो जाएगा असम। भारत में लागू जीएसटी किस देश के मॉडल पर आधारित है तो ये आधारित है कनाडा देश के मॉडल पर। भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव किस समिति ने दिया था तो ये दिया था विजय केलकर समिति ने। और भारत जीएसटी लागू करने वाला एक सौ इकसठवां देश है। और जीएसटी में नंबरों की कुल संख्या कितनी होता है यानी कि डिजिट तो पंद्रह। जीएसटी परिषद का गठन किया गया था अनुच्छेद दो सौ उनासी के एक के तहत। आगे देख लेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, किस संशोधन द्वारा भारत में जीएसटी लागू किया गया? एक सौ एकवां संविधान संशोधन द्वारा 2016 में। भारत में पंचवर्षीय योजना के स्वरूप को किस देश से लिया गया है? तो ये लिया गया है रूस से। और कहेगा कि पंचवर्षीय योजना का अंतिम अनुमोदन कौन करता है? तो एनडीसी करता है। और एनडीसी किसे कहते हैं? राष्ट्रीय विकास परिषद को, जिसका गठन हुआ था 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन में। अनवरत योजना लागू किया गया था तो उन्नीस सौ अठहत्तर से अस्सी ईस्वी में। नई आर्थिक सुधार नीति को शुरू किया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। भारत में बैंकों का पहली बार राष्ट्रीयकरण किया गया था और पहली बार चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। और भारत में बैंकों का दूसरी बार राष्ट्रीयकरण किया गया था जो कि छः बैंकों का किया गया था उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में। भारत में राजकोषीय नीति तैयार की जाती है तो वित्त मंत्रालय द्वारा। ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। कुछ सुझाव एवं कुछ सुझाव एवं सलाह देना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए या टेलीग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं सुबह स्टडी। Thank you.